नमस्कार, मैं Mahesh Chander Kaushik अपने YouTube channel पर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के मेरे इस वीडियो में मैं आपको एक बिल्कुल नई स्ट्रेटेजी बताने वाला हूं, जिसमें आप intraday में बगैर कोई नुकसान किए, बिल्कुल आपने सही सुना, जीरो लॉस के साथ intraday के अंदर शॉर्ट सेलिंग करके प्रॉफिट कमा सकते हैं। आपको सिर्फ करना क्या है, वीडियो को पूरे मन लगा के ध्यान से पूरा देखना है कि मैं असल में आपको कौन सी तकनीक समझाना चाहता हूँ। इसको जल्दी जल्दी आप स्किप करके देखेंगे, बीच में अपने डिसीजन लेंगे तो आपको पूरी बात समझ में नहीं आएगी। और अक्सर जैसा कि मेरे साथ होता है, वीडियो में मैंने सब कुछ बताया होता है, पर फॉलोअर कमेंट करके पूछते हैं कि सर ये नहीं बताया आपने, ये नहीं बताया, ये नहीं बताया। तो वो आप पूरा वीडियो यदि ध्यान से देखेंगे तो एक एक बात आपके समझ में आने वाली है। लेकिन वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले, जैसा कि हमारे चैनल की परंपरा रही है, मेरे जिन फॉलोअर्स ने मेरा पिछलो पिछला वीडियो आने के बाद से zerodha का सिक्सटी डे चैलेंज जीत करके मुझे ईमेल द्वारा शेयर किया है, मैं उनके सर्टिफिकेट पहले दिखा देता हूँ। लगभग तीन चार मिनट का भाग है, आप चाहें तो तीन चार मिनट के भाग को स्किप कर सकते हैं, चाहे तो सर्टिफिकेट देख के प्रेरणा ले सकते हैं कि शेयर बाजार में पैसा कमाना इतना भी हार्ड नहीं है, आप भी कमा सकते हैं। तो आइए पहले सर्टिफिकेट देख लेते हैं।
ये पहला सर्टिफिकेट है मुकेश कुमार जी का। मुकेश कुमार जी, आपको बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं सर्टिफिकेट जीतने के लिए। दूसरा सर्टिफिकेट है हिरेन कुमार नागिन भाई पटेल जी का। लगातार तीसरी बार इन्होंने सर्टिफिकेट जीता है। हिरेन कुमार नागिन भाई पटेल जी, आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। तीसरा सर्टिफिकेट है N X five four six eight जी का। इनका नाम सर्टिफिकेट में नहीं लिखा गया, इनका जो ट्रेडिंग अकाउंट नंबर है वही लिखा गया है। तो N X five four six eight जी, आपको भी बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं। ये है उमा लिखर जी। उमा लिखर जी, आपको भी बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं। मॉडलियर मधु जी का सर्टिफिकेट है। मॉडलियर मधु जी, आपको भी बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं। विशाल सक्सेना जी ने लगातार दूसरी बार जीता है। विशाल सक्सेना जी, आपको भी बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं। जुलेखा खानम जी है। जुलेखा खानम जी ने लगातार तीसरी बार सर्टिफिकेट जीता है। जुलेखा खानम जी, आपको भी बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं। पल्लवी शैलेश खांडे जी है। पल्लवी शैलेश कांडे जी, आपको भी बहुत बहुत बधाई। पल्लवी शैलेश कांडे जी ने भी लगातार दूसरी बार सर्टिफिकेट जीता है। ये है इंद्रजीत मेहता जी। इंद्रजीत मेहता जी, आपको भी बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं। अगला सर्टिफिकेट है सतीश कुमार मौर्य जी का। इन्होंने भी लगातार दूसरी बार जीता है। सतीश कुमार मौर्य जी, आपको भी बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं। ये सर्टिफिकेट है नीलम रानी जी, वाइफ ऑफ हेमंत कुमार जी का। तो नीलम रानी जी, आपको भी बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं। सैमुअल डेनियल अभिनेजर जी हैं। सैमुअल डेनियल अभिनेजर जी, आपको भी बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं। माधव बलिराम राउत जी है। माधव बलिराम राउत जी, आपको भी बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं।
अगला सर्टिफिकेट है अजिंक्य श्री प्रसाद राव अघोर जी का। तो अजिंक्य श्री प्रसाद राव अघोर जी, आपको भी बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं। ये सर्टिफिकेट है मुनमुन बनर्जी जी का। मुनमुन बनर्जी जी, आपको भी बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं। विश्वनाथ चंद्रकांत गिडकर जी है। विश्वनाथ चंद्रकांत गिडकर जी ने लगातार तीसरी बार जीता है। विश्वनाथ चंद्रकांत गिडकर जी, आपको भी बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं। अंकित बंसल जी ने लगातार दूसरी बार जीता है। अंकित बंसल जी, आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। जितेंद्र जैन जी ने सर्टिफिकेट जीत के हमें शेयर किया है। जितेंद्र जैन जी, आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। एम वी सुदर्शन जी है। एम वी सुदर्शन जी, आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं।
तो आप भी यदि zerodha का सिक्सटी डे चैलेंज जीतते हैं तो आप अपना सर्टिफिकेट मुझे ईमेल करके शेयर कर सकते हैं। मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना ईमेल आईडी प्रोवाइड करा दिया है, आप मुझे ईमेल कर सकते हैं अपना सर्टिफिकेट, और आपकी कोई क्वेरीज वगैरह भी आप ईमेल कर सकते हैं। परंतु हमेशा याद रखें, मेरे एक लाख इकतीस हज़ार फॉलोवर है और प्रतिदिन मेरे पास सौ से ऊपर ईमेल आते हैं, तो बहुत ही कम ईमेल्स के मैं जवाब दे पाता हूँ, लगभग पाँच से दस प्रतिशत का ही जवाब मिलेगा। और कृपया करके मेरे फ़ोन नंबर नहीं मांगें, क्योंकि मैं एक लाख इकतीस हज़ार लोगों से एक साथ फ़ोन पे बात नहीं कर सकता। और जो ब्रोकर फर्में वगैरह है वो भी कृपया करके मेरे साथ पार्टनरशिप करने वाले ईमेल मुझे नहीं करें। मैं किसी भी ब्रोकरेज फर्म के अंदर डीमेट खाता खुलाने के लिए अपने वीडियो में एडवर्टाइजमेंट नहीं करता हूँ। तो अब चलिए अब वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। इस तकनीक के अंदर आपको सिर्फ निफ्टी, बैंक निफ्टी और ईटीएफ के अंदर कार्य करना है। सिर्फ निफ्टी, बैंक निफ्टी और ईटीएफ के जो ब्लू चिप शेयर्स हैं उन्हीं में आपको इस तकनीक का इस्तेमाल करना है। तो एक पॉइंट तो मैं आशा करता हूं आपको समझ में आ गया। दूसरा पॉइंट ये है कि मेरा एक पहले का वीडियो है Buy Low Sell High वाला, जस्ट इससे पिछला ही वीडियो है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा रहा हूं और आप यूट्यूब पे सर्च करके भी ढूंढ सकते हैं। Buy Low Sell High Mahesh Kaushik लिखेंगे तो वो वीडियो मेरा पिछला वीडियो आ जाएगा। तो उस पिछले वीडियो के अंदर भी मैंने कहा था कि मैं आपको अगले वीडियो में एक ऐसी तकनीक बताने वाला हूं जिसमें आप पाँच परसेंट से ज़्यादा प्रॉफिट भी किसी शेयर के अंदर कैसे कमा सकते हैं इस विधि का प्रयोग करके। तो ये वही वीडियो है और इसको intraday के अंदर भी आपको जो है जीरो लॉस में शॉर्ट सेल करने की विधि इस वीडियो में बताई जाएगी और साथ में buy low sell high method से पाँच परसेंट से अधिक प्रॉफिट कमाने की विधि भी इसी वीडियो में आपको बताई जाएगी। तो थोड़ा सा मैं इस वीडियो का रिकैप कर देता हूँ। जिन फॉलोअर्स ने पहले वीडियो देखा हुआ है वो भूल गए, उनके लिए भी काम आएगा, और जो नए फॉलोअर्स हैं जो इस वीडियो को देखने के बाद उस वीडियो को देखेंगे Buy Low Sell High वाला, उनके लिए भी काम आएगा। उस वीडियो में मैंने यही बताया था कि जो ब्लू चिप शेयर्स होते हैं निफ्टी, बैंक निफ्टी, ईटीएफ, इनमें उन शेयरों को हम उनके 25 दिन के लो के बाद खरीदते हैं। जब वो अपने पिछले 25 दिन के लो तक टूट चुके होते हैं, इतने गिर चुके होते हैं कि उनके 25 दिन का लो बन जाए, और उसके बाद ही 25 दिन का लो बनते ही हाथों हाथ नहीं खरीदते, उस 25 दिन के लो से 5% का उनके अंदर जब बाउंस बैक आ जाता है तब खरीदते हैं। हम जो जीटीटी ऑर्डर लगा के रखते हैं, जीटीटी ऑर्डर का मीन्स होता है गुड टिल ट्रिगर, यानी 25 दिन के लो से 5% ऊपर का प्राइस पहले से फीड करके रखते हैं। जब भी ये 5% ऊपर का प्राइस आ जाता है तो ही हमारा ऑर्डर ट्रिगर होता है। यदि शेयर 25 दिन के लो के बाद और टूटता रहता है तो हमारा ऑर्डर ट्रिगर नहीं होता है। और उस वीडियो में मैंने गूगल फाइनेंस की ऑटोमेटेड सीट भी बना रखी है, मेरे ब्लॉग पे गूगल फाइनेंस की सीट का लिंक मिल जाएगा। वो सीट खुद बताएगी आपको कि निफ्टी, बैंक निफ्टी और ईटीएफ में आज कौन-कौन से शेयर, आज कौन-कौन से शेयर ऐसे हैं जिन्होंने उनके 25 दिन का लो बना दिया है लेकिन उसके 5% से अधिक ऊपर अभी नहीं गए हैं, उस रेंज में है वो। 25 दिन का लो बन गया, उसके बाद उस 25 दिन के लो से 5% अभी तक उनके अंदर अप का प्राइस नहीं आया है, आप जीटीटी ऑर्डर लगा सकते हो। तो वो जो सीट है उसका लिंक मेरे ब्लॉग Mahesh Kaushik dot com पे भी दिया हुआ है, और ये जो पिछला वीडियो था Buy Low Sell High, इसकी डिस्क्रिप्शन में भी उस सीट का लिंक प्रोवाइड करवाया हुआ है। उस सीट में मैंने जब एग्जाम्पल के वीडियो रिकॉर्ड किया था उस सीट का, तब उसमें गलती से हेडिंग में 25 डेज लो की जगह 20 डेज लो ही लिखा गया था मेरे से, तो वो 25 डेज लो जी है। उसके अंदर वीडियो में लोग कमेंट करके पूछते हैं कि साहब वीडियो में जो सीट दिखाई दे रही है उसमें तो 20 डेज लो लिखा हुआ है और आप बता रहे हो 25 डेज लो का, तो कौन सा सही है? तो 25 डेज का लो जो है वो ही सही है, गलती से उस सीट के अंदर लिखा गया था। तो मैं आशा करता हूँ कि इतनी बात तो आपके अभी समझ में आ गई होगी। क्या होता है कि ये कोई आवश्यक नहीं है कि 25 दिन का लो बनाया फिर उसके बाद 5% ऊपर गया शेयर तो उसके बाद वो बढ़ता ही रहेगा, कई बार उसके बाद फिर से टूट जाता है। लेकिन उस पिछले वीडियो में मेरा जो Buy Low Sell High वाला वीडियो देखोगे उसमें मैंने आपको बताया था। अब कई फॉलोअर सोच रहे होंगे कि intraday वाली बात कहाँ आ रही है इसमें, ये तो intraday वाला वीडियो ही नहीं है। अरे भाई intraday का ही है, मैं आपको बताऊंगा बिल्कुल। intraday में शॉर्ट सेलिंग करके आप कैसे जीरो लॉस तकनीक से मुनाफा कमा सकते हैं, वही वीडियो, आप बिल्कुल चिंता मत करें, intraday की बात आएगी बिल्कुल। और कई मेरे फॉलोअर ये भी सोच रहे होंगे मैं तो हमेशा intraday का मना करता हूँ, intraday करने का विरोध करता हूँ, तो ये आज मैंने कैसे intraday का वीडियो बना दिया। एक पहले मैंने intraday का वीडियो चैनल के ऊपर जो डाला था लेकिन उसमें मुझे संतोष नहीं हुआ, स्टॉप लॉस सही नहीं था, तो उसको मैंने हटा भी दिया था खुद ईमानदारी पूर्वक। तो कई फॉलोअर सोच रहे होंगे कि आज ये क्या हो गया, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, बिल्कुल ये जीरो लॉस तकनीक है जिसमें जब आप लोगों का नुकसान होने के चांस शून्य है, नील है, तो फिर मुझे लगता है इसको डालने में कोई हर्ज नहीं है। तो कई बार क्या होता है कि 5% अप आ भी जाता है, ये जीटीटी ऑर्डर आपका ट्रिगर भी हो जाता है, उसके बाद शेयर फिर से टूट जाता है। तो मैक्सिमम इस तकनीक में हम 5 बार उसको बाय करते हैं, यानी 5 बार एक प्रकार से एवरेज आउट हो जाएगा। दोबारा फिर जब कभी टूट गया उसके बाद दोबारा 25 दिन का लो बनेगा और सीट फिर से बताएगी कि अब ये 25 दिन के लो में और उसके करंट मार्केट प्राइस में अभी पाँच परसेंट से अधिक का अंतर है तो सीट आपको रिकमेंड करेगी। तो पाँच बार अधिकतम आपको उसको खरीदना है और पाँच परसेंट के टारगेट के लिए खरीदना है। तो इस वीडियो में मैं अब इस बात को लंबा नहीं करूंगा। पिछला वीडियो लगभग जो है चालीस पचास मिनट का वीडियो है, Buy Low Sell High वाला, उसको आप पूरा देख लीजिएगा। ये वीडियो देखने के बाद देख लीजिएगा। खाली आपको ये पता चला कि ब्लू चिप शेयरों को पहले आपको इस विधि से खरीदना है। कैसे खरीदना है? सीएनसी में खरीदना है, डिलीवरी बाइंग के लिए ब्लू चिप शेयरों को आपको पहले खरीदना है, उसके बाद intraday की बात करनी है हमें। Intraday short sell zero loss वाली बात उसके बाद करेंगे। यानी वो शेयर शॉर्ट सेल करने से पहले आपकी होल्डिंग में होना चाहिए, पहले आपकी होल्डिंग में होना चाहिए। कुछ लोग यहीं से घबरा के वीडियो बंद कर देंगे, अरे सर के आपने तो बिल्कुल हम-, हमारे को बेवकूफ़ बना दिया, होल्डिंग में होगा तो फिर क्या एक intraday है। ऐसा बिल्कुल बेवकूफ़ नहीं बनाया। बगैर कोई शेयर खरीदे और बगैर कोई शेयर बेचे बिल्कुल आपको intraday विधि से ही इसके अंदर प्रॉफिट होगा और सिर्फ प्रॉफिट ही होगा, लॉस नहीं होगा। बशर्ते कि आप पूरा वीडियो देखें, बीच में बंद करके नहीं भागें। तो अब ये आपको क्या होगा, इस विधि से पहले तो शेयरों को खरीद के रखना है, पाँच परसेंट टारगेट के लिए रखना है, और जब पाँच परसेंट से अधिक प्रॉफिट में वो शेयर आ जाए, उस वीडियो में मैंने कहा था आपको कि अगला भाग बढ़ाऊंगा, उसमें आपको बताऊंगा कि पाँच परसेंट से ऊपर प्रॉफिट भी आप कैसे कमा सकते हैं। तो ये वो अगला भाग अब आ गया है। तो जब पाँच परसेंट से अधिक प्रॉफिट में वो शेयर आ जाए, उसका जो क्लोज प्राइस है उसका क्लोज प्राइस प्लस फाइव परसेंट हो जाए, आपने इस सीट की विधि से शेयरों को धीरे धीरे खरीदा, एक्यूमुलेट किया, अब वो शेयर जो है आपके उसका जो क्लोज प्राइस है पाँच परसेंट से ऊपर प्रॉफिट में आ गया, ऊपर तो चलेगा छः सात आठ नौ दस, लेकिन पाँच से कम नहीं होना चाहिए, पाँच परसेंट ऊपर प्रॉफिट में आ गया। उसके बाद जब वो क्या होगा, क्लोज प्राइस पाँच परसेंट से ऊपर प्रॉफिट में होना चाहिए। उसके बाद अगले दिन sell at open within fifteen minute, market खुलने के पंद्रह मिनट के अंदर अंदर आपको ओपन प्राइस पे उस शेयर को बेच देना है। और किसमें बेचना है? एम आई एस में बेचना है, intraday में बेचना है। वो शेयर भले ही जो आपके डीमैट होल्डिंग में रखा हो, लेकिन आप उसको कैसे बेचोगे? intraday में मार्केट खुलने के ओपन प्राइस पे आप हाथों हाथ बेच सकें, अच्छी बात है, लेकिन पंद्रह मिनट के अंदर अंदर आपको बेच लेना है। और प्री ओपन मार्केट के भी मिनट इसमें गिन लो आप, और पूरा रेगुलर मार्केट ओपन हो जाए उसके मिनट भी गिन लो, यानी लगभग आधा घंटा, सवा नौ बजे अपना प्री ओपन मार्केट एनएससी में शुरू होता है, तो लगभग पौना दस बजे तक आप इसको, इसके जो है अगले दिन उसको बेच लेना है आपको ओपन प्राइस पे। लगभग ये पाँच परसेंट प्रॉफिट पे हो, चाहे छः पे हो, चाहे चार पे ही हो, फिर उसके बाद खाली क्लोज की शर्त है क्लोज प्राइस जो है पाँच परसेंट से ऊपर होना चाहिए। उसके बाद आपको ओपन में जितनी जल्दी मौका मिले पौना दस बजे तक, नौ बज के पैंतालीस मिनट तक आपको इसको बेच लेना है।
उसके बाद उसके बाद क्या करना है, नंबर तीन स्टेप है, एक बाय ऑर्डर डालना है। जिस प्राइस पे आपने बेचा उससे एक परसेंट नीचे का एक बाय ऑर्डर एम आई एस में डालना है, intraday में ही डालना है। बेचने के बाद पहले आपने ओपन प्राइस पे शेयर को बेच दिया, उसके बाद बाय ऑर्डर डालना है एक परसेंट नीचे पर। पहले आपने बेच दिया है सेल ऑर्डर और उसके बाद फिर से खरीदने का ऑर्डर एक परसेंट नीचे पर डालोगे। ये ऑर्डर यदि ट्रिगर हो जाता है, ये ऑर्डर यदि आ जाता है तो आपको इस पोजीशन में एक परसेंट का प्रॉफिट हो जाएगा। अब इसके अंदर क्या-क्या स्थितियां बनेगी ये मैं वीडियो के अगले भाग में समझाता हूँ कि क्या-क्या सिचुएशन इसके अंदर बन सकती है। तो अब अगले दिन ये चार परिस्थितियां बन सकती है, लेकिन इनको आगे बताने से पहले मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूं। मुझे हंसी इसलिए आ रही है, कमेंट आते हैं मेरे पास ऐसे कि बार बार एक ही बात को रिपीट मत किया करो, इत, इतने भी गधे नहीं हम, ऐसा एक जने ने कमेंट किया। तो भाई गधे की बात नहीं होती, आप लोग बहुत होशियार है, समझदार है, लेकिन सारे फॉलोअर समझदार नहीं है, उनके लिए थोड़ा एक बार दोबारा बताना पड़ता है कि आपको क्या करना है। क्लोज प्राइस जब पाँच परसेंट से अधिक प्रॉफिट में आ जाए उसके बाद अगले दिन आपको बेचना है, एम ए एम आई एस में बेचना है, intraday में बेचना है बिल्कुल, और मार्केट खुलने के पंद्रह मिनट के अंदर अंदर बेचना है। प्री मार्केट सेशन के पंद्रह मिनट गिन लो, चाहे रेगुलर मार्केट सेशन के पंद्रह मिनट गिन लो, नौ बज के पैंतालीस मिनट तक आपको बेचना है। उसके बाद आपको उस बाय ऑर्डर का एक कवर ऑर्डर लगाना है एक परसेंट नीचे के प्राइस पे। किसका? है सेल ऑर्डर का। ये जो सेल किया आपने, सेल ऑर्डर का एक कवर बाय ऑर्डर लगाना है एक परसेंट नीचे की प्राइस पे, कि ये जब एक परसेंट नीचे आ गया तो आपको यूँ उंगली रख के बैठने की जरूरत नहीं, ऑटोमेटिक ये शेयर आपके लिए बाय हो जाएंगे और आपकी ये पोजीशन जो क्लोज हो जाएगी। ये भी एम आई एस में लगाना है, एक परसेंट प्रॉफिट आपको घर बैठे मिल जाएगा। तो अब इसमें चार स्थितियां हो सकती है, चारों स्थितियों का हम विश्लेषण करके देख लेते हैं कि इसमें लॉस आपको क्या होगा। और लॉस जैसा कि मैंने कहा बिल्कुल नहीं होगा, Zero Loss Strategy होगी। पहली स्थिति है कि प्राइस डाउन देन अप, कि शेयर का प्राइस आपके बेचने के बाद नीचे गया, उसके बाद ऊपर आया। और यदि एक परसेंट तक यदि आपका प्राइस नीचे गया, यदि आपका प्राइस एक परसेंट तक नीचे गया तो आपको घर बैठे ये एक परसेंट प्रॉफिट मिल जाएगा। यानी एम आई एस में आपने जो शेयर intraday में सेल किया था उसके अंदर एक परसेंट में वो शेयर वापस परचेज हो गया, एक परसेंट प्रॉफिट आपको बिना कोई शेयर खरीदे और बिना कोई शेयर बेचे मिल गया। उसके बाद प्राइस ऊपर भी आ गया, ऊपर आ गया तो आपका प्रॉफिट अब पाँच परसेंट से अधिक, पहले से पाँच परसेंट प्रॉफिट में था शेयर आपका, अब ऊपर कितना आ जाए, छः परसेंट प्रॉफिट में आ गया आपका शेयर, आपका सात परसेंट में आ गया। आप तीन चार बजे निर्णय ले सकते हो कि आप अपने शेयर को चाहे तो बेच सकते हैं, उस होल्डिंग से बाहर निकल सकते हैं, नहीं तो अगले दिन इसी विधि को रिपीट कर सकते हैं। अब एक स्थिति ये भी है कि प्राइस डाउन देन अप में एक परसेंट तक नीचे नहीं गिरा, प्राइस आधा परसेंट गिरा, आपका वो बाय ऑर्डर एक परसेंट नीचे वाला ट्रिगर नहीं हुआ, उसके बाद प्राइस ऊपर बढ़ गया, तो इसमें भी आपका कोई नुकसान हुआ नहीं, क्योंकि आप, आपने तो पाँच परसेंट जो प्रॉफिट में ही थे, आप तो आप तो पहले से पाँच परसेंट प्रॉफिट में थे और एक परसेंट नीचे आपका बाय ऑर्डर नहीं लगा और प्राइस जो है उसका ऊपर बढ़ गया, तो शेयर आपके डीमेट खाते में पड़े हैं। कई बार आपके साथ होता है कि आप उस शेयर को बेच देते हो, उसके बाद आपकी पोजीशन नुकसान में दिखाई देती है क्योंकि प्राइस आपके बेचने के बाद और अधिक ऊपर बढ़ जाता है। तो वो जिस तरह से वो जो लॉस होता है वो नोशनल लॉस होता है, उसी प्रकार ये लॉस भी नोशनल लॉस है। आपके शेयर पहले से पाँच परसेंट प्रॉफिट में हैं, आपने मार्केट खुलते ही उनको एम आई एस में बेचा intraday में, अब जो है एक परसेंट नीचे आता तो हम उस शेयर को फिर से परचेज कर लेते intraday के अंदर और बिना कोई शेयर खरीदे बेचे हमें एक परसेंट का मुनाफा हो जाता। लेकिन एक परसेंट तक नीचे नहीं आया और वो प्राइस जो है पहले ही बहुत अधिक ऊपर बढ़ गया, तो कोई बात नहीं, आप उसको एम आई एस वाले को कन्वर्ट टू डिलीवरी कर सकते हैं, उसको जो डिलीवरी में कन्वर्ट कर दीजिए। और सेल पोजीशन को डिलीवरी में कन्वर्ट करने के लिए पहले से शेयर आपकी डीमैट होल्डिंग में होना चाहिए। तो वो शेयर चूँकि पहले से पाँच परसेंट से अधिक प्रॉफिट में है, आपकी डीमैट होल्डिंग में भी है, इसमें यदि कोई शेयर ऐसा हो जो आपने एक दिन पहले ही खरीद रहा हो, आपकी डीमैट होल्डिंग में नहीं आया हो, तो उसको आप अपनी डीमैट होल्डिंग से सीधे बेचना पड़ेगा आपको। फिर वो एम आई एस पोजीशन आपकी कन्वर्ट टू डिलीवरी में नहीं होगी क्योंकि वो शेयर डीमैट होल्डिंग में नहीं माना जाता जो एक दिन पहले खरीदा हो। तो फिर आपको उसको डीमैट होल्डिंग से अलग से बेचना पड़ेगा और मार्केट से फिर आपको अलग से उतने शेयर परचेज करने पड़ेंगे, उस हिसाब से करना पड़ेगा आपको। तो इस स्थिति में भी आपको कोई नुकसान नहीं होगा। प्राइस एक परसेंट तक गिरा तब तो आपको घर बैठे एक परसेंट प्रॉफिट भी मिल गया और फिर उसके बाद ऊपर बढ़ा तो आपको दोबारा से आपको और भी ज़्यादा प्रॉफिट उसके अंदर घर बैठे मिल गया कि वो एक परसेंट नीचे गया तो ये पोजीशन तो आपकी कट गई, उसके बाद आप आराम से अपने शेयर को खुद अपने हाथों से बेच सकते हैं कि प्राइस जो है गिर गया और गिर गया और गिर गया और गिर गया और गिर गया, तो आपका एक परसेंट गिरते ही आपका तो ये एम आई एस ऑर्डर जो है कवर हो गया। एक परसेंट तक जब जो प्राइस गिरा तो आपका ये M I S order cover हो गया, आपको घर बैठे एक परसेंट प्रॉफिट इसके अंदर भी मिल गया। लेकिन उसके बाद तो प्राइस और ज़्यादा टूट गया, तो भी कोई नुकसान नहीं है। आपके होल्डिंग वाले शेयर पहले से पाँच परसेंट जो प्रॉफिट में थे, आप मार्केट बंद होते समय सोच सकते हैं कि कोई ज़्यादा नहीं गिरा। यदि आपका मान लीजिए जो होल्डिंग वाले शेयरों में अभी भी प्रॉफिट जो चार परसेंट तीन परसेंट बचा हुआ है तो आप चाहें तो उसको बेच के निकल सकते हैं। बहुत ज़्यादा गिर गया कि ये प्रॉफिट पाँच परसेंट का पूरा चला गया, पोजीशन आपकी लॉस में आ गई, तो आपने ब्लू चिप शेयर ही लिए हैं। उस विधि में जो पहले वाली विधि थी Buy Low Sell High वाली, उसमें आप उसको आगे और एवरेज आउट करके फिर से उसकी स्थिति को प्रॉफिट में आने की प्रतीक्षा कर सकते हैं। प्राइस और ज़्यादा गिरेगा तो ये शेयर क्या होते हैं, टेक्निकल वीक होते हैं। शॉर्ट सेल इन्हीं में आपको स्वाद आएगा। जो Buy Low Sell High वाले मेथड है वो पहले से पच्चीस दिन के लो से थोड़े से थोड़ा सा बाउंस बैक आते आते आप परचेज करते हो तो ये शेयर टेक्निकली वीक होते हैं, इनके और ज़्यादा गिरने के चांस भी होते हैं। तो सिक्सटी परसेंट चांस तो इस पहले वाली स्थिति के ही हैं सिक्सटी परसेंट चांस आपको बता दूं मैं अच्छी तरह, साठ परसेंट से अबव चांस आप किसी भी शेयर में देख लेना कि ओपन प्राइस से उसका जो दिन का लो होता है वो एक परसेंट से ज़्यादा नीचे ही होता है। तो सिक्सटी सेवेंटी परसेंट चांस तो आपका यही है कि एक परसेंट प्रॉफिट आपका बिना कोई शेयर खरीदे बिना कोई बेचे बुक हो जाएगा और शेयर उसके बाद और ज़्यादा ऊपर बढ़ जाएगा। और फिर आप तीन चार पाँच परसेंट प्रॉफिट और लेके खुद अपने हाथों से अपनी पोजीशन को जो पहले से पाँच परसेंट पोजीशन जो है ला, लाभ में थी उसको वापस आप आगे छः सात आठ परसेंट लाभ के अंदर अपने हाथों से बेच सकते हैं और एक परसेंट आपको intraday वाला मिल गया, वो बिल्कुल फ्री में आपको मिल गया। तो सिक्सटी परसेंट चांस तो यही होते हैं कि ओपन प्राइस के बाद दिन में ऐसा मौका आता है शेयर एक परसेंट तो लगभग लो उसका बना ही लेता है, लेकिन सिक्सटी परसेंट के बाद जो बची स्थिति है लगभग पंद्रह परसेंट चांस ये रहेंगे कि प्राइस गिरा, आपको एक परसेंट तो प्रॉफिट मिल गया, लेकिन उसके बाद और गिर गया और गिर गया और गिर गया, और आपकी इस जो प्रॉफिट वाली जो पाँच परसेंट इस पूरे प्रॉफिट को काटने के बाद ही और गिर जाए, ऐसी स्थिति तो बिल्कुल तीन चार परसेंट ही होती है। लेकिन फिर भी यदि ऐसी स्थिति में आ जाए तो आप इसको पोजीशन को होल्ड रख सकते हैं। एक परसेंट प्रॉफिट आपको घर बैठे मिल गया, उसके बाद आप इसको वापस उसी सिस्टम से तब तक बाय कीजिए कि जब तक दोबारा वो पाँच परसेंट से ऊपर की सिचुएशन में नहीं आ जाए। वो जो पहले वाला सिस्टम था Buy Low Sell High, उसी सिस्टम से आपको उसके बाद फिर उसको फिर से बाय करना पड़ेगा। लेकिन इसमें भी आपका घर का नुकसान कुछ भी नहीं हुआ, intraday में जैसे नुकसान होते हैं वो लॉस इसके अंदर भी एक भी नहीं हुआ। अगली स्थिति आती है कि प्राइस ऊपर गया ऊपर गया ऊपर गया, यानी ये जो पहले ही बता दिया इसके अंदर भी मैंने आपको कि वो आपका आधा परसेंट का जो आपने जो ये कवर ऑर्डर जो डाला था एक परसेंट नीचे, ये एक परसेंट नीचे वाला कवर ऑर्डर आपका ट्रिगर ही नहीं हुआ, इसको ट्रिगर करे बगैर ही प्राइस खुलते ही ऊपर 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 चला गया। तो उसमें भी वही बात है, पहले से आपकी स्थिति जो पोजीशन थी पाँच परसेंट से अधिक प्रॉफिट में थी, आपने जब इसको intraday में बेचा तो आप इस पोजीशन को कन्वर्ट टू डिलीवरी के अंदर कर सकते हैं, अपनी पोजीशन से डीमेट पोजीशन से इसकी जो डिलीवरी आप दे सकते हैं। चौथी पोजीशन ये आती है प्राइस अप then down, कि प्राइस आपके बेचने के बाद ऊपर गया और उसके बाद फिर से गिर गया। तो ये स्थिति भी आपके लिए बहुत ही अच्छी है, बहुत ही लाभदायक सिचुएशन है कि प्राइस पहले ऊपर गया फिर नीचे गिरा और एक परसेंट से नीचे जैसे ही जाएगा तो आपके वो intraday में आपको प्रॉफिट मिल जाएगा और शेयर आपके पास ऐसे कैसे रखे हुए रह जाएंगे, जो कि आप बाद में चाहे तो आप देख सकते हैं कि यदि आपके चार पाँच परसेंट प्रॉफिट अभी भी बचा हुआ रहता है तो आप उस एक परसेंट को कमाने के अलावा भी इसको बेच के निकल सकते हैं। नहीं तो आप चाहें कि अगले दिन मैं फिर इसी विधि को रिपीट करूंगा, अभी भी मेरा शेयर चार परसेंट प्रॉफिट में है, मेरा शेयर पाँच परसेंट प्रॉफिट में है, या मैं उसको इस सिस्टम से दोबारा आगे एवरेज आउट करते करते दोबारा जब पाँच परसेंट प्रॉफिट में आएगा तब इस सिस्टम में डाल के मैं intraday करूँगा, तो आप चाहें तो उसके लिए भी इसका वेट कर सकते हैं। तो आपने देखा किसी भी स्थिति में आपको नुकसान उठाने की संभावना इसमें बिल्कुल नहीं है, Zero Loss Strategy है। मैं आशा करता हूँ ये तकनीक आपके समझ में आई होगी।
तो मैं आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वैसे तो intraday करने की आपको कोई आवश्यकता नहीं होती, लेकिन फॉलोअर बार बार ईमेल कर रहे थे, कमेंट कर रहे थे कि सर intraday पे कोई अच्छी स्ट्रेटेजी लाई, और इससे अच्छी स्ट्रेटेजी हो ही नहीं सकती। आपने जैसा कि देख लिया होगा कि 60 से 70 परसेंट चांस इसमें यही होते हैं कि बगैर कोई शेयर बेचे आपको एक परसेंट intraday में इसमें घर बैठे मिल जाएगा और उसके बाद वो शेयर आपकी होल्डिंग में ही पड़ा है और आप उसको चाहें तो बाद में बेच करके प्रॉफिट कमा सकते हैं। लेकिन होल्डिंग में हुए बगैर जब आप यदि उसको शॉर्ट सेल कर देते हैं वो शेयर उसके बाद बढ़ जाता है तो आपको बहुत बड़ा नुकसान हो जाता है। लेकिन इसमें चूंकि शेयर पहले से होल्डिंग में है, बढ़ गया तो आपको कोई नुकसान नहीं होगा। आपको अपनी होल्डिंग में जो पहले से पाँच परसेंट प्रॉफिट में थी उसी में से आपको डिलीवरी दे करके उसमें से निकल जाना है। बाकी मैंने वीडियो में मेरी तरफ से बहुत अच्छा विस्तार से समझा दिया है। पूरा वीडियो यदि आपने देख लिया उसके बाद भी कोई बात रह जाती है तो आप कमेंट करके मुझे पूछ सकते हैं। मैं कमेंट में अधिक से अधिक कमेंटों के आप लोगों के जवाब देने की कोशिश करता हूं। अब बात करते हैं मेरी ऑप्शन ट्रेडिंग वाली बुक के प्रिंट वर्जन की और उसके इंग्लिश वर्जन की। तो प्रभात प्रकाशन तो मुझे लगातार यही कह रहा था कि 26 जनवरी से पहले पहले इंग्लिश वर्जन भी आ जाएगा और प्रिंट वर्जन भी आ जाएगा, अभी तक आया नहीं है। तो उसमें भी क्या है, इतना बड़ा प्रकाशक है, कोई उनके टेक्निकल प्रॉब्लम रही होगी, आप लोग उनको ईमेल करके पूछ सकते हैं। अगला प्रश्न ये भी आता है कि मैं जो एस I P पे, सिप पे मेरी किताब लिख रहा था वो कब तक आ जाएगी। तो वही स्थिति मेरे साथ है कि घर गृहस्थी के कार्यों में भी मैं फंसा रहता हूँ, मैं ऑफिस के कार्यों में भी फंसा रहता हूँ, आपके लिए नई नई रिसर्च करने में भी लगा रहता हूँ। रिसर्च करने में भी काफ़ी मेहनत का कार्य होता है। कई बार मैं कोई रिसर्च करता हूँ, मुझे पसंद नहीं आती तो पूरी रिसर्च को ही मैं उसमें से हटा देता हूँ, डिलीट कर देता हूँ, उसके ऊपर वीडियो नहीं बनाता। तो इसलिए रिसर्च में भी मैं लगा रहता हूँ। तो किताब का कार्य लगातार जारी है एस I P वाला, उसमें भी मुझे भी लगभग एक महीने का टाइम उसके अंदर लगेगा। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके अवश्य बताना। मिलते हैं आगे अगले वीडियो में। नमस्कार।
डिस्क्लेमर, शेयर बाजार में निवेश बाजार के जोखिम के अधीन है। यद्यपि मैं Mahesh Chander Kaushik सेबी से पंजीकृत रिसर्च एनालिस्ट हूं तथा मेरी तरफ से बेस्ट जानकारी प्रोवाइड करने का पूरा प्रयास करता हूं, पर शेयर मार्केट में कोई भी ट्रेडिंग या निवेश का सिस्टम 100% परफेक्ट नहीं होता। अतः इस वीडियो में दिखाई गई जानकारी से आपको शेयर बाजार में 100% लाभ ही होगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। आपको इससे नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। अतः इस वीडियो में दिखाई गई जानकारी को सिर्फ एजुकेशनल पर्पज के लिए समझा जावे तथा इसमें बताई गई जानकारी का उपयोग स्वयं विवेक से करें। मैं इस वीडियो का निर्माता किसी भी नुकसान के लिए उत्तरदायी नहीं रहूंगा। धन्यवाद।